हाई फ्रेंग्स नवसकार रादे रादे मैं हूँ बंदनाते वारी स्वागत कहते हूं आपका अपनी यूट्यूब चैनल बंदना के विएंजन में तो चलिए शुरू कहते हैं आज की हम अपनी नई रेसिपी अगर आपको मेरे व्यूडियो पसंद आए तो मेरे व्यूडि अपनी प्रेसिपी इसके लिए दिए है मैंने यहां पर दोख मूफली के दाने और इन्हें लगाता मीडिय dimension गयाइस पर छलाती रही हूं रही हमारी मूफली थोड़ी से सिखने लगी है और मैं चलाती रही हूं इन्हाँ अच्छी तरह चलाना है चोड़ना नहीं है चोड कि दाल डाई है चन्य की दाल को मंग अचीत्रविवेас के अच्छी तरह लिए हैं अभ्य को ठंद हो छी हैं इन के चिलके सारे हैं फैल के यौने के बाद इसके चलके निकल जाएंगे एंगे दोना हातों की मदस्से चलके निकाल लिए हैं यह देखिए बहुत ही आसानी से सारी चिलके अलग हो जाते हैं इसलिए इनके चिलके सारे अलग हो चुके हैं विल्कुल साफ हो चुकी है यह मैंने सारी चिलके नेकाल लिएं हैं मुफली के अब मैंने मुफली के चिलके और जो हमने चना डाल भून का रखी ओई थी वो मैंने mixing के grinder में डाली है मैंने इसमें डाला है एक कफ सुखे नार यल का बुरादा आप चां़ तो यहां मिर्चीक का बाल यूज कर सकते हो. अगरह आप मीठी थ làm पासन करनें मिर्ची के बिंसके कर सकते हो. यह भाल पीू तुस्की देख़ें. यहमारी चटनी रेडी हो चुकी है अब इसमें हम लगाएंगे तड़का तड़के के लिए मैंने एक कड़ाही रखी है यह इस पर कड़ाही में मैंने दो चमच ओईल डाला है ओईल को गर्म होने के बाद में मैंने इसमें एक चमच राई डाला राई डाली है राई के बाद में मैंने इसमें डाले हैं दसवारा कड़ी पत्ते नीम जो मीठा नीम होता है वो अब मैंने अपनी चटनी को इसमें डाल दिया है कड़ाई में जाते हैं चटनी थोड़ी सी गाड़ी होने लगे इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी एड़ किया है आप अपने अकवर्डिंग कैसी खाना चाहते हो बैसा इसमें पानी एड़ कर सकते हो क्योंकि वाद में रखी हुई गाड़ी हो जाती है इसलिए मैंने इसमें थोड़ा पानी उच किया है अब मैंने इसमें डाला है आदा चमत नमक और यहां डाला है मैंने दो चुटकी गरम मसाला इससे बहुत ही अच्छा स्वाधा आता है अब इससे मैंने अच्छी तरह मिक्स कर दिया है कडाई में ही गेस बिल्कुल सिम रखना है हमें हाई नहीं करना है वन्हारी यह नीचे जल जाएगी नीचे लग जाएगी नीचे नारियल बहुत जल्ली लगता है मैंने इसे अच्छी तरह मिक्स करते हैं अब मैंने यहां इसमें डाला है यह थोड़ा सा आदी चमच मेगी मसाला डाला है आदी चमच डाली मैंने यहां पर चीनी और यह तैयार है तो दियाए ऐसे नारील की चटनी बहुति श्वाधिस्ट बन गवती त्यार होती एक बार इस तरिके से आप ज़रू ठाई किजिएगा तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसे बनिया आपकी नारील की चटनी आगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजियी शियर कीजिये मेरि चनल को सस्काईब जरू कीजिए अम मैंने यह पर जो चावल बचे वेत्फवे मैं उसका मुने इसनों से एक पेष्ट बना लिया है और मैंने उंहें बड़े वरत रटन से िक businessman परतन में ट्रांसफर काल दिया है और में अध्याओ दूं पाकिट यदो डाल दिया है और मैंने ढोगले वालेवय प्लेट पे इसे अच्छी तरह है डाल दिया है तोड़ा सा ओई में गया की मैंने इसे पानी वोईल करने रख दिया था पानी वोईल होने लगा है इसके बाद मैं इस प्लेट को इस्टेंड में रख दिया है अब मैंने इसका धकन बंद कहें दिया है मीडियम फिलेम पर मैंने इसे 10 मुट के लिए ऐसे ही छोड दिया है तब 10 मिनट के लिए मैंने इसको छोड़ दिया है, 10 मिनट के बाद मैंने इसे निकाल लिया है, उसकी भाब जब से निकल गई थी, उसके बाद मैंने इसकी प्लेट को उठा लिया है, और इसे चक्कू की मदद से 4 तरफ से इसको कट करके, यह मैंने अच्छी तरह निकाल लिय यूँ बड़ी आसानी से निकल चुगा है अब मैंने इसके पीशेश कर लिए है आप अपने मंच आए शेव में इसे कार सकते हो मैंने इसे लंबे-लंबे शेव कर लिए है मैंने इसके यह देखी बहुती आचा आसानी से कड रहा है वह देखी बहुती स्वाधिष्ट बन के तयार होती है जब कुभी हमारे चावल बच ही जाते हैं तो उनको हम क्या करते हैं फ्राइ कर लेते हैं यह मैं नई रेसिपी बनाई है एक वाद जरू ट्राइ कीजिए ऐसे अब मैंने एक कड़ाई रखी इसमें तड़का लगाने के लिए और पूर्प मैंने दो चमच ऑईल डाला है और हमारा गरम होने के बाद में एक चमच राई डाली है नारील की चटनी दोकला हो या इचली विना राई के तो कुछ टेस्ट आता ही नहीं उसमें राई के बाद मैंने इसमें आटदस पत्ति मीठे नीम की डाली है जिसे कड़ी प है है कि यहारी खटी मीटी तीकी ओने वाला है अब यह तड़का लगने वाला है और मैंने इसे सब को अच्छी तरह फ्राइ कर लिया है भी इसी हमारी अच्छी तरह फ्राइए ओने के बाद में इसमें थोड़ी से मैंने इसमें सफेद तेली डाली है सफेद तेल लाते हैं मार्केट में अच्छी तरह मिल जाते हैं मैंने वही थोड़े करके अच्छी तरह फिला दियें चारो तरफ कर मैंने से पल्टे की मदद से ऊपर नीचे थोड़ा कर दिया है इसलिए यहारा तरका हलके आसे ही किया है नहीं तो चपक जाएगा तरका पूरे में अच्छी तरह हमारा मिल जाए और यह देखिए बहुत ही स्वादिष्ट बनके तयार होती है यह हमारे बचेंगे चावल की रेसिपी बनके तयार है बहुत ही स्वादिष्ट जतनी यह देखने में लग रही है उतनी ही यह खाने में भी लगती है एक वर आप जुर ड्राइ करके देखिएगा अगर आपको म बसंद आती है तो में वीडियो को शेयर कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए जिससे में अपनी वीडियो आगे भी बना सकूंँ कि देखीं बहुत ही खो अच्की आ रहा है कि अच्onne एक हरता ही बहुत ही बुदो यसे बचेव चाबलों से से टेशयर के लिए झाल